हेलो गाईज, वेकम बैक तो माई यूटूब चैनल, तो आज हम इस वीडियो में exercise 6.2 करेंगे फिफ्त क्लास की मैप की बुक की, ठीक है फिविस वीडियो में हमने exercise 6.1 की थी, इस वीडियो में हम exercise 6.2 करेंगे यहां पर आपको exercise में ही आपको टेबल दिया है, फिविस वीडियो में हमने length देखी थी, अब इस वीडियो में हम किस क्या देखेंगे, weight देखेंगे, unit of weight देखेंगे देखो किलो ग्राम है, kg का मरलब क्या होता है किलो ग्राम, एक किलो ग्राम में कितने ग्राम होते हैं, 1000 ग्राम होते हैं, एक हेक्टो ग्राम में कितने ग्राम होते हैं, 100 ग्राम होते हैं, एक डेका ग्राम में कितने ग्राम होते हैं, 10 ग्राम होते हैं, एक ग्राम में कितने ग 1 by 1000 miligram होंगी ठीक है यह table भी previous table जैसे ही है अगर हम इधर से इधर को जा रहे हैं तो हम multiply करेंगे अगर हम इधर से इधर को जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे divide करेंगे ठीक है अब हमारे पास exercise 6.2 है first sum से start करते हैं आपको क्या करना है wait find out करना है first में आपको given है यहाँ पे kg है 1 kg है और यहाँ पे 500 gram है तो आपको अंसर given है अब इस वाले में क्या है आपको यहाँ पे 2 kg given है ठीक है मैं उपड़ लिख देती हूँ ठीक है यहाँ इसका अंसर तो यह आगया 2 kg and 50 gram और इसे हम कैसे लिखेंगे 2 decimal 250 gram आप इसे ऐसे लिखोगे यह आपका बीब का अंसर है अब C में क्या आपके पास 1 gram है ठीक है और कितने 1 kg है और कितने gram है 50 gram है और इसका आपका आंसर क्या हैगा 1.50 gram आप इसे ऐसे लिखोगे डी में क्या आपके पास 2 kg है और 100 gram है और 50 gram है ठीक है आप 100 और 50 को क्या करोगे आपस में प्लस करते होगे तो आपके पास 2 kg and 150 gram आजगा यह इसका आंसर है ठीक है और इसका क्या आंसर आएगा यहाँ पे आ 150 ग्राम आपका अंसर आजाएगा ठीक है यह था A part अब हम आपका B part करेंगी ठीक है ठीक है अब आपको यहां पर टीवल है आपने सिरफ टिक लगाना इसमें आपके पास कितने ग्राम है पहले first of all आपके पास 1 kg है तो आपके पास C है और ग्राम कितने है यहां पर एक तो 600 है 600 तो कहीं नहीं it means 500 ग्राम है यह तो 500 ग्राम है और यह कितना 100 ग्राम आएगा अब आपके पास 0 kg है it means यहां तो नहीं आएगा ठीक है अब आपके पास 850 बनाने it means 50 आएगा 500 में क्या हम प्लस करेंगे कि मैं बस 800 आजाए तो 500 200 800 आपके पास यह आएगा अब आपके पास 1 ग्राम है, 1 kg है और 50 ग्राम है, तो आपके पास 1 इदर आएगा और 50 में आपके यहां पर टिक लगाओगी, इसमें कितने है 1 kg और कितने ग्राम है, 50, 70, 700 ग्राम है, तो 500 और 200 ग्राम मिलके क्या बनाते हैं, 700 ग्राम, अब इसमें क्या 1 kg है और कितने ग्राम है, 250 है, 1 kg आपका आएगा 250 कैसे बनेगा 200 ग्राम और 50 ग्राम को मना की ठीक है ये तो second sum था अब हम third sum करेंगे ठीक है 2.850 it means हमारे पस 2 kg है और 8.50 कितना हमारे पास ग्राम है 15 हमारे पास ग्राम है और 790 हमारे पास क्या है ठीक है यहाँ पर आपका कैसे लिखोगे 12.625 किलो ग्राम इसे आप कैसे लिखोगे 7.75 ग्राम और इसे आप कैसे लिखोगे 10.800 ग्राम ठीक है यह था आपका फिलिंग दा ब्लांक अब हम क्या करेंगे convert करेंगे ठीक है convert में क्या है आपका जो question number first है आपका उसमें आपको क्या है 3.275 ग्राम को आपने किसमें convert करना है miligram में convert करना है ठीक हम पहले हम table देखेंगे अब इसमें क्या है ग्राम को आपने miligram में convert करना it means आप इदर से इदर को जा रहे हो तो आप क्या करोगे आप क्या करोगे इसमें multiply करोगे 1000 के साथ multiply करोगे first of all आपको पता चल जाएगा one gram में कितने miligram होते है thousand thousand miligram होते तो it means आप क्या करोगी 3.275 को आप 1000 miligram से multiply कर दोगी ठीक है आपके पास answer आजएगा यहाँ पे कितनी है ठीडिजीट है तो आपके पास answer क्या आएगा 3,2,7,5 miligram multiply कर दोगे आप आपके पास answer आजएगा क्योंकि यहाँ पे decimal जब हो multiply करते है तो इधर से इधर को जाएगा कितनी डिजीट है 1,2,3 तो multiply 1,2,3 डिजीट के बाद क्याएगा decimal आएगा ठीक है अब B part है B part में क्या है आपका 8050 gram को आपने किसमें convert करना है kilogram के करना है अब देखते हैं table में कि हमने divide करना है या फिर हमने multiply करना है 100,10,1000 के साथ अब इसमें किया हमने gram को kilogram it means आप इодher से इदर को जा रहे हैं it means क्या हो करेंगे आप thousand के साथ उससे क्या करोगे divide करोगे अर आपको पता चल जाएगा कि 1 gram में कितने kg होते हैं? 1 gram में 1 by 1000 kg होते हैं तो आप क्या करोगे? 8, 0, 5, 0, ठीक है? divided by 100 kg आपके पाश आंसर आजाएगा आपके बिएस आंसर में कियाएगा कितनी 0 है? 1, 2, 3 it means 1, 2, 3 डीजोगे पाद यहां पर decimal आएगा answer में कहेगा 8 decimal 050 kilogram clear है अब हम C part करते हैं ठीक है अब आपने kilogram को gram में convert करना है kilogram है उसे आपने क्या करना है kilogram है उसे आपने किस में convert करना है gram में convert करना आप इधर से इधर को जा रहे हो it means क्या करोगे आप thousand के साथ इसे क्या करोगे multiply करोगे और आपको पता चल जाएगा एक kilogram में कितने gram होते है thousand gram होते है ठीक है तो 4.2 into thousand gram आपके पास अंसर आएगा 4 to या आपके पास अंसर आजएगा क्योंकि यहाँ पे से यहाँ पे जाएगी कितने है एक दो तीन तो एक दो इसके बाद यहाँ पे सकते हैं यहाँ पे 4 to zero zero decimal zero gram दोनों आपके सही होंगी ठीक है अब हम डीपार्ट करेंगे अब आपने क्या है 865 जो आपका miligram है उसे आपने किसमें convert करना है gram में convert करना है ठीक है फर्स्ट अफल अब आप कहां जा रहे हो miligram है उसे आप इधर को जा रहे हो देखो अब आप इधर को जा रहे हो it means क्या करोगे आप divide करोगे तो आपको यह पता चल जाएगा 1 miligram में कितने gram होते हैं 1 by 1000 gram होते हैं ठीक है तो आप 865 को आप 1000 के साथ क्या कर रहे हो divide कर रहे हो ठीक है यह gram जरूर mention करना आपके पास आशर आएगा 0.865 gram आपके पास आशर आजएगा ठीक है क्योंकि यह आपके कितने 0 है 1,2,3 तो it means 1,2,3 डिजिट के बाद decimal आएगा फिर आप 0 लगाओगी ठीक है अब आपका है यह sum और जो इस exercise का last sum है 5,2 gram को आपने अब किसमें convert करना है kilogram में convert करना है again है देखो gram को आपने kilogram में convert करना है again इदर आ रहा है तो इतनी साब क्या करोगे divide करोगे आपको पता चल जाएगा 1 gram में कितने gram होते है 1 by 1000 kilogram होते है क्यों आ रहे कितने हैं 1,2,3 तो it means 1000 आएगा ठीक है तो 5,2,0 1000 kilogram आपके पास क्या हैगा 0,5 2,0 kilogram आपके पास अंसर आजाएगा ठीक है विद दिस आपकी 6,2 complete हो जाती है I hope through this video आपको ये exercise समझ आगी होगी अगर आपके वीडियो पसंद लगी तो प्लीज आपके से like कीजी शेर कीजी और चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजी Thank you for watching this video